यो हेलो भाई बहन मित्रों दोस्तों जो भी है तो आज की स्लाइड में हम लोग पढ़ जा रहे हैं क्लास नाइन जो आपका पहला सब्जेक्ट physics है उसका chapter force and laws of motion. तो बेसिकली पुश और pull acting on an object is called force, ये तो आपका बचपन का डेफिनेशन है। पर हम इस चैप्टर में ये जो force का जो डेफिनेशन है इसको बहुत ज़्यादा ही कॉम्प्लेक्स करने वाले हैं, ठीक है। पहले से डरा नहीं रहा हूँ क्योंकि ये वाला, ये जो आपका जो कॉम्प्लेक्स लग रहा है इसको हम बहुत ज़्यादा ही सिंप्लीफाई करने वाले हैं। और अगर समझ में भी नहीं आया तो आप फिर से देख सकते हैं इस वीडियो को, और अगर फिर भी समझ में नहीं आया तो कमेंट सेक्शन है यार आपके लिए। तो बेसिकली ये वाले जो चैप्टर है इसमें हम न्यूटन के तीन लॉस पढ़ने वाले हैं। एक है first law, second law, third law, ठीक है। तो तीन laws of motion पढ़ने वाले हैं, और उसका थर्ड लॉ तो आपको पता ही होगा कि every action leads to an equal and opposite reaction, पर उसका भी हमने बहुत डीप में ये किया है, ठीक है। तो और सेकंड लॉ ऑफ मोशन तो सबसे मेन लॉ ऑफ मोशन है, और फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन तो भाई आपको ऐसे ही पढ़-, पढ़ाते पढ़ाते आपको समझ में ही आ जाएगा, ठीक है। मतलब, अ, फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन तो भाई स्टार्टिंग से ही, मतलब उसको पढ़ाने से पहले ही हम आपको पढ़ा देंगे एक तरीके से कि वो क्या है, ठीक है। तो टा-, पहले आप हमने पहले हमने टाइप्स ऑफ फोर्सेस, मतलब बेसिकली इसमें हम एट्थ क्लास का रिकैप देने वाले हैं। और जो आ, और एक मेन चीज़ है कि जो आपका जो, अ, तीन, अ, इक्वेशंस ऑफ मोशन है वो आपको याद रहने चाहिए इस चैप्टर के समय, क्योंकि ये यूज़ होंगे इस चैप्टर में, ठीक है। ये चैप्टर में, नेक्स्ट चैप्टर में, क्योंकि सारे chapters एक तरीके से इंटरकनेक्टेड है, ठीक है। तो v is equal to U plus A T, पहला इक्वेशन ऑफ मोशन, फिर उसके बाद आया, अ, s is equal to U T plus half A T square, U T plus half A T square half, ठीक है, हाँ। और फिर उसके बाद थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन ऊपर में लिख रहा हूँ v square is equal to U, U square plus two A S, ठीक है। तो ये हो गया आपका इक्वेशंस ऑफ मोशन। और ये चीज़ आपको लर्न करना है, आपको जीवन भर, मतलब अगर आप science, science ले रहे हैं तो आपको ये जीवन भर याद होना चाहिए। आप सो रहे हो और अगर आपसे कोई पूछा what is the second equation of motion, तो जा सपने में भी आपको बोल रहा है कि v is equal to U plus A T, ठीक है। <laughs> ऐसा, ऐसा होना चाहिए याद आपको इक्वेशंस ऑफ मोशन, ठीक है। अ, तो टाइप्स ऑफ फोर्सेस, ठीक है, टाइप्स ऑफ फोर्सेस में हम थे, ठीक है। तो टाइप्स ऑफ फोर्सेस तो आपको पता है कि कॉन्टैक्ट force का मतलब जब ये force जब, ए, ए, मतलब तब एक्सर्ट करते हैं जब दो सरफेसेस इन कॉन्टैक्ट होते हैं। अगर नॉट इन कॉन्टैक्ट हुए तो force एक्सर्ट होगा ही नहीं ये वाला, ठीक है। तो फ-, frictional force, muscular force, normal force आपको पढ़ाया जाएगा जब आप थर्ड लॉ ऑफ मोशन प-, पढ़, पढ़ लेंगे, ठीक है। तो इसका भी आपको पता चल जाएगा मीनिंग। पर, अ, आगे जाके यही हम मतलब क्या बोलते हैं एक तरीके से इमेजिनरी force, मतलब एक तरीके से सरफेस जो कांटेक्ट में रहता है, जैसे कि ऐसे सरफेस कांटेक्ट में, ठीक है, तो नॉर्मल force ऐसे एक्ट करेगा। और अगर ऐसे सरफेस इन कांटेक्ट में है तो फिर वो normal force always opposite to surface in contact है। अभी के लिए फिलहाल यही, अ, आप याद रखिए। ऐसा क्यों है हम आपको बताएँगे third, third law of motion में, ठीक है। और फिर नॉन कॉन्टैक्ट force का मतलब जब दो सरफेसेस कॉन्टैक्ट में नहीं भी हो सकते हैं तभी भी force एक्ट कर सकता है।
ठीक है। इलेक्ट्रोस्टैटिक, ग्रेविटेशनल, ये सारे magnetic, electrostatic and gravitational are the examples, ठीक है। तो अभी इफेक्ट्स ऑफ फोर्सेस में जो कि हमने बहुत बार पढ़ चुका है, रट चुका है, सब कुछ कर चुका है, ठीक है, फिर भी अभी हम फिर से पढ़ेंगे। ठीक है, the force can distort the an object और it can change the shape, it can change the shape of, of an object, it, it can change the direction of the motion, it can change the speed and stop a moving object, ठीक है। तो ये सारे बेसिकली हो गया इफेक्ट्स ऑफ फोर्सेस, ठीक है। बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड फोर्सेस भी आपको पता है कि जब नेट Force जीरो लगेगा, ठीक है, तो if the force exerted on an object is zero then the force is said to be balanced, ठीक है। तो मतलब जब Force बैलेंस कब कहा जाएगा, जब नेट Force जीरो, जैसे कि इस साइड से दो न्यूटन का Force, इस इस साइड से दो, दो न्यूटन का Force एक ऑब्जेक्ट के ऊपर लगता है और वो जीरो रहता है, तो इसका मतलब कि वो मतलब जैसे कि बॉल रेस्ट पे और उसको, उसको सब जगह से मतलब दो, दो साइड से, दो अपोजिट साइड से उसे Force the-, दो न्यूटन का लग रहा है, तो वो ऑब्जेक्ट फिर भी रेस्ट में ही रहेगा, क्योंकि भाई Force तो जीरो न्यूटन का, मतलब नेट Force तो जीरो ही लग रहा है ना, तो वो थोड़ी कहीं जाएगा। तो here the velocity is constant, ठीक है, velocity is constant and acceleration is zero, ठीक है। तो वेलोसिटी कांस्टेंट का मतलब क्या है, वेलोसिटी का तो मतलब है मीटर पर सेकेंड, मतलब भाई ऑब्जेक्ट चल रहा है और आपने बोला कि, अ, ऑब्जेक्ट रेस्ट पे रहेगा जब, तो बेसिकली इसमें मैं आपका डाउट क्लियर करना चाहता हूँ कि हाँ, एक ऑब्जेक्ट को मूव करने के लिए हमें स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ Force चाहिए, पर जब कोई ऑब्जेक्ट मूव भी कर रहा होगा उसको भी स्टॉप करने के लिए हमें एक स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ Force चाहिए, क्योंकि भाई इस अर्थ पे तो भाई फ्रिक्शनल Force नाम की चीज़ होती है जो कि ऑब्जेक्ट पे लगने के कारण वो अपने आप स्टॉप हो जाती है और रेस्ट पे आ जाती है। पर, पर भाई अगर आप स्पेस में गए, ठीक है, और स्पेस में अगर आप किसी ऑब्जेक्ट को थ्रो किए तो ऐसा नहीं होगा, वो एक स्पेसिफिक वेलोसिटी में आगे बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, जब तक कि कोई एक्सटर्नल Force उस पर एक्ट नहीं करता। जैसे कि आपका अर्थ ही ले लो, कब से सन के सामने घूम रहे, कभी रुका ही क्यों नहीं, <laughs> ठीक है, और चाँद भी हमेशा आकाश में ही तो रहता है, थोड़ी कभी अर्थ पे गिर जाता है। एक्सेलरेशन जीरो का मतलब क्या है कि एक्सेलरेशन मतलब वेलोसिटी चेंज करने के लिए तो हमें Force चाहिए ना, एक स्पेसिफिक वेलोसिटी में भले ही ऑब्जेक्ट जा रहा हो, उस वेलोसिटी को चेंज करने के लिए तो हमें Force चाहिए ना। जैसे कि ऑब्जेक्ट टू मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से चल रहा है तो थोड़ी हम लोग, अ, मतलब अपने आप ही वो थ्री मीटर पर सेकंड से जाएगा, Force तो डालना ही पड़ेगा, ठीक है। तो this means that object could be either in rest और continue in motion, uh, in which it is now, ठीक है। मतलब इसका मतलब कि जब नेट Force जीरो लगेगा तो वो कंटिन्यू करेगा उसी स्टेट ऑफ मोशन में या उसी स्टेट ऑफ रेस्ट में, मतलब स्टेट ऑफ मोशन तो रेस्ट ही होता है एक, ठीक है, तो रेस्ट में, रेस्ट में या फिर एक particular type of state of motion में वो कंटिन्यू करेगा जब तक कि उस पर कोई एक्सटर्नल Force एक्ट नहीं करता, जब तक कि नेट Force जीरो हो या तो, ठीक है। न, और यही हो गया आपका क्या बोलते हैं फर्स्ट, एक फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन, ठीक है, कि object, uh, remains in same state of motion until and unless an external force is applied on it, ठीक है।
So net force is not zero let it be net force zero नहीं है तो क्या होगा? उसका उल्टा ही तो होगा ऑब्जेक्ट का वेलोसिटी चेंज होगा एक्सेलरेशन ज़ीरो नहीं रहेगा, और फिर उसके दस बॉडी चेंजेस मतलब वेलोसिटी चेंज होगा तो वेलोसिटी चेंज का मतलब क्या है? एक्सेलरेशन ठीक है। Thus body changes its state of motion in which it was. तो फ्री बॉडी डायग्राम और एक मतलब आप इसको स्किप भी कर सकते हैं इस टॉपिक को डायरेक्टली क्योंकि ये टॉपिक आपके एग्जाम में नहीं आएगा और अगर आप एग्जाम के लिए पढ़ रहे हो तो ये वाला एग्जाम <laughs> ये वाला वीडियो ये मतलब ये वाला पार्ट स्किप कर दीजिए। और अगर और अगर आप अपने इंटरेस्ट के लिए देख रहे हैं तो ये वाला पार्ट रहने दीजिए, ठीक है? अगर आप इंटरेस्ट के लिए देख रहे हैं तो, तो क्योंकि बाद में तो आपको ये पढ़ना ही है ना, ठीक है? और ये ईजी टॉपिक है, ठीक है? उतना मुश्किल भी नहीं है, ठीक है? तो बेसिकली फ्री बॉडी डायग्राम का मतलब एक मतलब बेसिकली एक ऑब्जेक्ट पे कितना Force लगता है उसको एक पॉइंट में मतलब पॉइंट में हम आ, क्या बोलते डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट करते हैं ऑब्जेक्ट को एक पॉइंट के फॉर्म में ठीक है? और उस पर क्या क्या Force एक्सर्ट हो रहा है एक तरीके से उसको हम डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे कि इस केस में ये लड़की क्या कर रही है इस ऑब्जेक्ट पे Force डाल रही है और हमने इस ऑब्जेक्ट को एक पॉइंट ऑब्जेक्ट बना दिया है और हम लोगों ने इसको डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट किया। सबसे पहले तो इस तरफ़ Force लगा रही है मस्कुलर Force और फिर फ्रिक्शनल Force उसके ऑपोजिट में ऑफ कोर्स लगेगा और फिर उसके बाद ग्रेविटेशनल Force ऑलवेज डाउनवर्ड लगेगा और नॉर्मल Force ऑलवेज सरफेस के अगेंस्ट में लगेगा। अभी तक के ये आप दिमाग में रखिए, ठीक है? इसका कारण क्या अभी से मत पूछिए क्योंकि थर्ड लॉ ऑफ मोशन में आपको पता ही चल जाएगा। फ्री बॉडी डायग्राम, ठीक है? फ्री बॉडी डायग्राम फिर से आ गया। और अभी के लिए फिलहाल देखिए कि इस केस में क्या है कि दो टोक मासेस है, ठीक है? दो टोक मासेस है और ये दो मासेस पे क्या लग रहा है? मस्कुलर Force तो पहले लग रहा है, उसका अपोजिट में फ्रिक्शनल Force लगेगा और ये दो मासेस का एडिशन होके वो ग्रेविटेशनल Force लग रहा है ना। तो जब दो मासेस की बात आई तो हमको Force ऐसा लिखना है और ऐसा क्यों लिखना है ये भी आपको बाद में पता ही चल जाएगा जब हम आपका सेकेंड लॉ ऑफ मोशन करवा देंगे, ठीक है? तो एक तरीके से PRESENTATION जो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है जिसका, तो उसको एक बार डाउनलोड करके एक बार ये फिर से देख लेना फ्री बॉडी डायग्राम, क्योंकि भाई ये सब बाद की टॉपिक से रिलेटेड है, पता नहीं है इसको मैं पहले क्यों डाल दी है, ठीक है? तो normal force always opposite to the surface in contact. और फिर उसके इस केस में भी क्या है, इस केस में तो कोई Force नहीं लग रहा, बस ग्रेविटेशनल Force लग रहा है डाउनवर्ड डायरेक्शन में जो कि ऑलवेज होता है, और जो नॉर्मल फोर्सेस है वो always opposite to surface in contact है, ठीक है।
और अभी हमें देखो ये मत पूछना कि जी का जी का मतलब क्या है, जो जी मैंने लिखा है और ये एम का तो मतलब मास तो सबको पता है, पर ये एम जी ये सब क्या है? तो मैंने आपको पहले पिछले chapter में बताया था कि जी का मतलब है ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, जो कि है 9.8 मीटर पर सेकंड, जो कि एक ऐसा एक्सेलरेशन है जिससे कि मतलब जब एक ऑब्जेक्ट अर्थ पे फॉल करता है और उस समय कोई भी एयर
एयर मतलब एयर फ्रिक्शन नहीं लगता है, कोई भी तरीके का फ्रिक्शन नहीं लगता, मतलब बिना एयर के, मतलब कुछ भी नहीं है, बस ऑब्जेक्ट फॉल कर रहा है, ठीक है। तो उस समय ऑब्जेक्ट कितने स्पीड से मतलब कितने एक्सेलरेशन से फॉल करेगा वो है 9.8 मीटर पर सेकेंड, ठीक है, सेकेंड स्क्वायर, ठीक है।
तो इस केस में ये वाले ऑब्जेक्ट पे कितना force लगेगा, ये दोनों का मास और ये ये दोनों का ये जो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, क्योंकि four F is equal to M A, ठीक है, एम ए जो कि मैं अभी से ही बता दे रहा हूँ, ठीक है। मतलब जितना मास होगा और जितना एक्सेलरेशन होगा, ठीक है, मास इंटू एक्सेलरेशन, इसको मैं आगे और डिटेल में एक्सप्लेन करूँगा, पर अभी आप इतना ही याद रखिए, ठीक है। तो मास तो इसका आपको पता है एम दोनों का मास का सम होगा, और ये एक्सेलरेट कितने में करेंगे, 9.8 मीटर पर सेकेंड में स्क्वायर में करेंगे ना, क्योंकि इररिस्पेक्टिव ऑफ मास है यार। If one force is applied after overcoming friction it moves straight, ठीक है। तो अगर एक ऑब्जेक्ट को force, ऑब्जेक्ट पे force अप्लाइड किया है after overcoming friction it move straight in the direction of force applied, but if two or more forces, मतलब जब एक force अप्लाई किया जाता है एक ऑब्जेक्ट में तो वो उसी डायरेक्शन में जाता है, पर भाई जब दो से ज़्यादा फोर्सेस एक्ट किए उस ऑब्जेक्ट पे तो क्या होगा। पहले तो हमने बस लीनियरली देखा था कि अगर आप एक लाइन में एक ही मतलब एक ही क्या बोलते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव डायरेक्शन में अगर आप force अप्लाई किए, जैसे कि इसके ऑपोजिट में force अप्लाई किया, मतलब एक दूसरे के ऑपोजिट डायरेक्शन में force अप्लाई किए तो क्या होगा। जैसे कि इस केस में क्या है, direct eight minus three newton कर दो तो आंसर आ जाएगा फाइव न्यूटन, ठीक है, फाइव न्यूटन आ जाएगा, वो भी इस डायरेक्शन में वो होगा, और थ्री न्यूटन थ्री न्यूटन तो जीरो हो जाएगा, जो कि एक बैलेंस force है और ये अनबैलेंस force है, इसका एग्जाम्पल ही हो गया, ठीक है। और फिर और एक चीज़ की जो बक्सा है, ठीक है, बक्से में इस साइड से फोर न्यूटन का force, इस साइड से थ्री न्यूटन का force अगर लगेगा तो फ्यूचर में वो किस डायरेक्शन में जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए मैंने आपके लिए एक एग्जाम्पल अरेंज किया है, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो जैसा कि आपने देखा होगा कि इस मतलब जिस force में मतलब जिस force का मैग्नीट्यूड ज़्यादा होता है तो वो वो ऑब्जेक्ट टेंड करता है कि उसी डायरेक्शन में ज़्यादातर जाए, पर ये नहीं भूलने का कि जो जो force कम लग रहा है उस डायरेक्शन में भी वो ऑब्जेक्ट थोड़ा बहुत मूव करता है, जैसे कि इस केस में। तो हमको ये force को कैलकुलेट करने का मैं आपको डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन अभी से बता रहा हूँ, ठीक है। और ये भी नहीं आएगा आपके एग्जाम में, तो यहाँ तक कि आपको स्किप करना था, ठीक है, वीडियो यहाँ तक के मतलब ये पढ़ाते तक की। तो बेसिकली इस ऑब्जेक्ट में क्या लग रहा है, अगर हम इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाए तो इस साइड से फोर न्यूटन का और इस साइड से थ्री न्यूटन का। तो जैसा कि आपने देखा था कि जिस साइड से ज़्यादा force लगेगा उसी साइड से वो टेंड करेगा कि उसी डायरेक्शन में जाए। तो हम हम ये भी चेक करेंगे कि हमारा जो हमने जो लॉ बनाया वो सही है कि नहीं। तो बेसिकली ये लॉ क्या कहते हैं कि जिस जो फ्री बॉडी डायग्राम जो हमने बनाया है उसकी जो जिस एरो से हमने रिप्रेजेंट किया है उसको, तो उस एरो का दो पार्ट्स होते हैं, एक है ये टेल होता है, इस पार्ट को हम टेल बोलते हैं और इस पार्ट को हम हेड बोलते हैं। तो बेसिकली इसका रिजल्टेंट हमें मतलब इस इस जो force का जो रिजल्ट है वो हमें बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हेड जो है उसका एक जो हेड है उसको टेल से ज्वाइन करना पड़ेगा। और उस हेड को टेल से ज्वाइन कैसे करेंगे,
कुछ ऐसे, ठीक है। तो ये एक Force है, इसका एक स्पेसिफिक डायरेक्शन है, और ये जो Force है इस, इसके जो, इसका जो हेड है अभी तो फिलहाल जुड़ा है पॉइंट फ्री बॉडी डायग्राम से, पर अभी हमें क्या करना है कि जो हेड को है उसको टेल से जोड़ना है, ठीक है। और उसका जो क्या बोलते हैं डिस्टेंस सेम रखना है, जैसे कि थ्री न्यूटन है तो उसको हम थ्री सेंटीमीटर से रिप्रेजेंट करेंगे पेपर में, ठीक है। और जो फोर न्यूटन है उसको फोर सेंटीमीटर से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। तो three newton three centimetre, four four newton four centimetre. और फिर हमें एक लाइन खींचना है जिसके कि जो टेल है वो इसके टेल एक साइड के टेल से जुड़े, जो कि मतलब क्या इस साइड के टेल से जुड़े और इस साइड के हेड से जुड़े। और फिर ये फाइव न्यूटन का और उसका डिस्टेंस जो है वो ऑफकोर्स फाइव न्यूटन होगा, क्योंकि ये तो नाइन्टी डिग्री पे लग रहा है ना, तो हम कैलकुलेट कर सकते हैं, पर जेन्युइनली हमको मेजर ही करना पड़ेगा, ठीक है। और अगर क्यू मेजर किए तो पाइथागोरस थियरम है ना, जो थ्री का स्क्वायर हो जाएगा नाइन, और फिर उसके बाद फोर का स्क्वायर हो जाएगा सिक्सटीन, और फिर उसके बाद जो three three square plus four square हो जाएगा twenty five, root twenty five कितना होता है, फाइव होता है। और एक भी हम करके देख लेते हैं एग्जाम्पल कि देखिए रिलेटेड भी एक ऑब्जेक्ट पे दोनों साइड से Force लग रहा है, तो हम ये अनुमान लगा सकते हैं कि यही इसी डायरेक्शन में मतलब जो क्या रिजल्टेंट Force होना चाहिए, और वो भी ज़्यादा मैग्नीट्यूड के, क्योंकि दोनों का तो डायरेक्शन ऑलमोस्ट सेम ही है, पर इनके सम बराबर नहीं रहेगा डायरेक्शन, थोड़ा सा मतलब इसके सम से थोड़ा सा कम होगा, ठीक है। तो वापस से हमने बना लिया कुछ, एक सेकेंड फिर क्लियर। अगर हम छोटे Force को बड़े Force के हेड के टेल से जोड़ दे और फिर उसके बाद एक रिजल्टेंट बना दे, तो आप देख सकते हैं कि इस, उसी डायरेक्शन में जा रहा था जो डायरेक्शन में हमने प्रेडिक्ट किया था कि इसी डायरेक्शन में Force लगेगा। और फिर उसके बाद आप उसका मेजरमेंट भी ले सकते हैं, जिससे कि आपको पता चलेगा कितना मैग्नीट्यूड का भी लगेगा, ठीक है। गैलीलियोस इंक्लाइंड प्लेन, तो बहुत सी चीज़ें होती है कि जो कि सुनने के बाद हम उससे सेटिस्फाई नहीं होते, तो वैसा ही एक चीज़ था ये गैलीलियोस इंक्लाइंड प्लेन, जैसे कि मैं सेटिस्फाई नहीं था। तो ये गैलीलियो गैलीलियोस इंक्लाइंड प्लेन सबसे पहले कहता क्या है कि आप गैलीलियो मतलब मोशन के बारे में पढ़ने के बाद उसने ये कंक्लूजन निकाला कि जो फाइनल हाइट है जो मतलब रीच करते हैं object reach by the ball is same as the initial height in the plane, ठीक है। मतलब और एक भी चीज़ है कि इन दोनों का जो एंगल है वो या तो इसके जितना होना चाहिए दोनों, मतलब ये जो एंगल है जिससे कि ये नीचे जा रहा है वो या तो सेम होना चाहिए या तो इससे थोड़ा कम होना चाहिए। ये इंक्लाइंड प्लेन का और एक ये रूल है, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप बोल दो कि ये भी तो इनके इंक्लाइंड प्लेन है तो इसके ऊपर क्यों नहीं ऑब्जेक्ट उतना सेम हाइट से जाता है, ऐसा नहीं है, इससे थोड़ा कम एंगल का होना चाहिए ऑब्जेक्ट को। तो इससे उन, उन्होंने ये चीज़ इंक्लूड किया कि भाई इनिशियल हाइट तक पहुंचना चाहिए, और इस केस में फ्रिक्शन का आर आई पी हो गया, ठीक है, क्योंकि इस केस में फ्रिक्शन है नहीं, ठीक है। नहीं तो आप बोलेंगे कि जेन्युइनली तो ये थोड़ा सा ऊपर जाएगा और थोड़ा सा यहाँ तक आके थोड़ा सा रुक जाता है, और क्योंकि भाई सब वक्त के लिए तो थोड़ी ये ऐसे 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 बॉल जाता जाएगा, आ, कभी ना कभी तो रुकेगा ही ना नीचे जाके। तो वैसा क्यों हो रहा है, क्योंकि इस केस में फ्रिक्शन है, और टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री को फ्रिक्शन अभी हमने कर दिया है, ठीक है।
तो let it be अगर फ्रिक्शन ना हो, बस ग्रेविटेशनल Force लग रहा हो, तो उस केस में क्या होगा कि कुछ ऐसा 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 मतलब नॉन स्टॉप जाता जाएगा जाता जाएगा जाता जाएगा, सेम हाइट तक पहुँचता रहेगा पहुँचता रहेगा पहुँचता रहेगा पहुँचता रहेगा पहुँचता पर ये चीज़ मेरे दिल मतलब क्या बोलते हैं, मैं नहीं माना, ठीक है, मैं सेटिस्फाइड नहीं था इस चीज़ से। तो इस चीज़ के लिए मैंने क्या किया कि जो इलेवेंथ क्लास का जो एक चैप्टर फोर होता है, ठीक है, physics का, वो वेक्टर्स करके एक चैप्टर होता है, ठीक है, उसके मतलब कॉन्सेप्ट को मैंने यूज़ किया। और मतलब अभी के लिए तो फिलहाल मैं आपकी जितना नाइन्थ क्लास का हूँ, पर इलेवेंथ क्लास का जो वेक्टर्स का मतलब मैंने चैप्टर थोड़ा सा मतलब पढ़ लिया था उसका प्रिंसिपल्स, तो उससे मैंने क्या किया कि मतलब ऐसा ही कुछ एक दो दो ठोक एक ही एक ऐसा कुछ एक था और एक ऐसा कुछ एक इंक्लाइन प्लेन था। तो मैंने देखा कि ये जो बॉल जो पहुँचता है दोनों का हाइट तो सेम ही था। तो मैंने देखा कि जो बॉल का जो हाइट, जो बॉल जिस हाइट से पहुँच रहा है वो सेम है, एज सेम एज द मतलब क्या बोलते हैं, इस इसका जो डिस्टेंस था और इसका जो डिस्टेंस था वो सेम था, ठीक है। बॉल का बॉल सेम डिस्टेंस कवर कर रहा था जब उसको टॉप से रिलीज किया जा रहा था, और डिस्टेंस सेम मतलब हाइट भी सेम, वो सेम हाइट तक पहुँच रहा था। तो उससे मैंने ये कंक्लूड कर दिया कि हाँ भाई ये Galileo plane is not a myth but a now a reality, ठीक है। तो मिथ को बस्ट नहीं कर पाया मैं एक तरीके से। पर ये Galileo's inclined plane in conclude क्या करता है, ठीक है, हमने तो पता कर लिया कि जैसे तैसे कि आ, भाई इतना इतना पर, और अगर ये स्लोप इतना हुआ तो फिर भी ये इतने हाइट तक पहुंचेगा, और ये स्लोप इतना हुआ तो एक टाइम पे वो उतने हाइट तक पहुंचेगा, ठीक है, मतलब जो भी हो सेम हाइट तक पहुंचेगा। पर अगर मैं क्या अगर मैं बोलूँ कि भाई ये ये स्लोप पूरा इतना मतलब प्लेन हो, ठीक है, स्लोप ना हो प्लेन हो, तो इस बॉल का क्या होगा, ये बॉल आगे जाता जाएगा जाता जाएगा जाता जाएगा, क्योंकि भाई उसको तो वो हाइट मिलने नहीं वाली, और वो हाइट मिलने क्यों नहीं वाली, क्योंकि सरफेस प्लेन है, ठीक है, तो वो इनफाइनाइटली आगे जाता जाएगा क्योंकि फ्रिक्शन भी नहीं है उसको रोकने के लिए, और वो और वो सेम मतलब इससे हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं कि अगर हम एक ऑब्जेक्ट को एक स्पेसिफिक वेलोसिटी दे दे तो वो कंटिन्यू करेगा उस सेम वेलोसिटी तक जब तक कि कोई एक्सटर्नल Force उस पर एक्ट ना करे। और यही चीज़ थर्ड केस हमें एक्सप्लेन करता है कि जब बॉडी कंटिन्यू करता है मोशन में तो वो सेम स्टेट ऑफ मोशन में कंटिन्यू करता रहेगा जब तक कि एक्सटर्नल Force उस पर एक्ट नहीं करता, और वो एक्सटर्नल Force हमारे दुनिया में फ्रिक्शन ही है, ठीक है। तो Newton's first law of motion तो हमने इसी इसी चीज़ से हमने डिफाइन कर दिया कि जब तक कि मतलब object tends to be in same state of motion, ठीक है। तो वही it is known as Galileo's law of inertia, ठीक है, ये चीज़ याद रखने का, Galileo's law of inertia, it says every object continues to be in the state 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 of rest or, or uniform motion in straight line unless an external force acts on it. मतलब जब तक कि जीरो न्यूटन का Force नहीं लगा, मतलब जीरो न्यूटन का Force चेंज, मतलब जीरो न्यूटन का Force रहेगा तब तक के अपना ऑब्जेक्ट सेम मोशन में रहेगा।
मतलब एक्सटर्नल Force एक्ट नहीं करना चाहिए ऑब्जेक्ट में, और वो ऑब्जेक्ट तब तक किस सेम स्टेट ऑफ मोशन या रेस्ट में रहेगा, मतलब अगर 50 मीटर पर सेकंड के वेलोसिटी में है तो 50 मीटर पर सेकंड ऑफ वेलोसिटी तक कंटिन्यू तब तक ही करता रहेगा जब तक कि एक्सटर्नल Force पे एक्ट नहीं करता, ठीक है। और वो रेस्ट में भी रहेगा तो रेस्ट में ही रहेगा, ये तो आपको, ये हम रियल लाइफ में भी एक्सपीरियंस करते हैं, ठीक है। Inertia is a natural tendency, ठीक है, और इस चीज़, इस टेंडेंसी, इस टेंडेंसी का नाम है इनर्शिया, ठीक है। तो इसको हम ऐसे, हाँ, तो इस, इस टेंडेंसी को हम ऐसे कह सकते हैं कि of an object to be in rest और मोशन, ठीक है। इस it is a tendency of an object to be in rest और मोशन, ठीक है। और टेंडेंसी का मतलब it is to be in, मतलब उस, मतलब उस, उस स्टेट में रहना है एक तरीके से, टेंडेंसी का यही मीनिंग है। If there is no, no more और क्या बोलते हैं, इज मोर मास और the means there is no more inertia. तो मतलब ये इनर्शिया जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मास है, जैसे कि आपने मतलब एट्थ क्लास में पढ़ा था कि pressure is inversely proportional to area, और फिर उसके बाद pressure is directly proportional to force applied on it, मतलब जितना, जितना ज़्यादा इन, जितना ज़्यादा मास उतना ज़्यादा इनर्शिया, ऐसा हम कह सकते हैं, क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का यही मतलब होता है, ठीक है। और मास जो है वो मेजर ऑफ इनर्शिया, मतलब एक तरीके से दूसरा डेफिनेशन ऑफ इनर्शिया होगी कि mass is the measure of inertia, ठीक है। तो इनर्शिया, इनर्शिया की टाइप्स लिखे हैं, inertia of rest, motion and direction, ठीक है। तो वो इसको हम एग्जांपल से समझ लेंगे इजीली, ठीक है। तो what type of inertia is use, तो बेसिकली जब बस एक यू टर्न लेता है, ठीक है, तो आप क्या मतलब आप, आप वैसे के वैसे ही रहते हो, या फिर आपको एक Force लगता है, अलग टाइप का Force, जो कि आपको जिस डायरेक्शन में बस जा रहा है उसके अपोजिट डायरेक्शन में, मतलब क्या बोलते हैं, अपोजिट डायरेक्शन की तरफ ये कर देता है, धक्का दे देता है एक तरीके से। तो इस केस में क्या हो रहा है कि मतलब आप एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में जा रहे हो, पर उस डायरेक्शन मतलब जब और जब वो डायरेक्शन चेंज होता है तो आपका तो बॉडी स्टिल उस डायरेक्शन में ही जा रहा है, तो प-, पर पूरा का पूरा बस तो अलग ही डायरेक्शन में जा रहा है। तो इसलिए वो जब, जब डायरेक्शन चेंज होता है तो फिर भी आपका बॉडी क्या बोलते हैं कि भाई हम तो इसी डायरेक्शन में जा रहे थे, उसी डायरेक्शन में हम जाएँगे, और उस इस टेंडेंसी को हम इनर्शिया बोलते हैं। और ये एक तरीके से इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन होगा, क्योंकि यूनिफॉर्म मोशन में भी चाहे बस हो तो हमारा डायरेक्शन तो इस तरफ होता ही है, ठीक है। तो व्हेन वी मूव, तो जैसे कि कोई पत्तियाँ है, ठीक है, पत्तियाँ है तो उसको मतलब एक पेड़ के पत्तियाँ को हिला रहे हैं तो वो क्या होता है कि इनिशियली तो पत्तियाँ रेस्ट में होती है, और जब हम हिलाते हैं तो फिर क्या होता है कि पत्तियाँ गिर जाती है। क्यों? क्योंकि वो टहनी, टहनी या तो सूखी होगी, और सूखने के कारण क्या होगा कि वो अगर हम ये दे दे तो उसके ऊपर Force लगेगा, Force लगा मतलब क्या बोलते हैं मूव करने से उस पत्ती के ऊपर Force लगेगा, जिसके के कारण वो गिर जाता है। और उसका कौन सा इनर्शिया यूज़ किया गया, इनर्शिया ऑफ रेस्ट, क्योंकि वो इनिशियली रेस्ट में था और रेस्ट से वो मोशन में आ रहा था, ठीक है। तो इनिशियली वो किस स्टेट ऑफ मोशन में था वो डिफाइन करते कि कौन सा इनर्शिया है वो, ठीक है। If you toss a coin in a moving train, जैसे कि एक ट्रेन है और वो मूव कर रहा है, ठीक है, मूव और वो सडनली रिड्यूस करने लग गया वो अपना स्पीड, ठीक है। आप एक मूविंग ट्रेन में बैठे हो, ठीक है, तो और और वो आप एक, आपने कॉइन टॉस किया और वो ट्रेन अचानक से रुक गया, ठीक है? तो क्या क्या होगा? बेसिकली मतलब क्या बोलते हैं, ये कॉइन तो अपने ही मोशन में मतलब कॉइन कॉइन बोलेगा कि भाई मैं तो इस वेलोसिटी से जा रहा था तो अभी मेरे को उसी वेलोसिटी से जाना है, उस मतलब वो रेजिस्ट कर रहे हैं कि वो अब हमारे ट्रेन के वेलोसिटी में आए, ठीक है? तो उस, उसके कारण क्या होता है कि ट्रेन तो रुक जाता है पर कॉइन फिर भी आगे जाता है। तो ऐसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि वो कॉइन बाद में किस डायरेक्शन में जाएगा। तो ये लॉजिक लगा के आप पता कर सकते हैं कि वो कॉइन किस कहाँ जाएगा, आगे जाएगा पीछे जाएगा। तो इस केस में तो वो आगे जा रहा है, पर क्या होगा कि अगर ट्रेन ने स्पीड बढ़ाया तो पीछे जाएगा, और उसका रीज़न आप समझ सकते हैं अगर आपने पिछला वाला समझा है तो, ठीक है। While running at highest speed आपको कुछ टाइम चाहिए होता है, जब आप दौड़ते हैं तो आपको कुछ टाइम चाहिए होता है। तो और इसका इनर्शिया का एग्जाम्पल क्या हो गया, मोशन, ठीक है, क्योंकि ये पहले से मोशन में था और जब ट्रेन स्पीड रिड्यूस की तो फिर भी वो मतलब मोशन में ही है, और अगर रेस्ट में भी है तो फिर भी वो मोशन में ही ये क्लासीफाई किया जाएगा, ठीक है। और अभी आ, आया when you are moving at highest speed, अपने हाईएस्ट स्पीड में दौड़ रहे हैं आप, और जब आपको रुकना हुआ तब थोड़ी अचानक से रुकते हैं। अगर अचानक से रुके तो आपको मतलब क्या बोलते हैं, आपके ऊपर ज़्यादा इनर्शिया अप्लाई होगा, और इनर्शिया मतलब आपको ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा खुद को रेस्ट में लाने के लिए, और उतना ज़्यादा उतना ज़्यादा आपके जूतों में ग्रिप नहीं है कि वो आपको एक ही बार में रुका दे, और आपका बॉडी भी आपका बॉडी भी रेजिस्ट करेगा मतलब उस उस मोशन को, मोशन से रेस्ट में आने के लिए। तो अगर आपको आप अचानक से रुके भी तो आपको गिरना पड़ेगा रुकने के लिए, ऐसा होता है। तो इसलिए क्या होगा कि इसके बजाय आप क्या करते हैं कि धीरे धीरे रुकते हैं ताकि आप मतलब कम फोर्स लगा पाए और आप जूते जूतों के ग्रिप के हिसाब से ही रुके, ठीक है। और ये भी हो गया इनर्शिया ऑफ मोशन के ये में। तभी आए हम लीनियर मोमेंटम में, P is equal to M V और momentum is equal to mass into velocity. तो लीनियर मोमेंटम क्या है कि वो product of mass and velocity, उसका डेफिनेशन यही कहता है, ठीक है, product of mass and velocity, ठीक है। और यही है डिसाइड करता है कि आपको मतलब क्या बोलते हैं, अगर कोई मुक्का मार रहे तो मतलब क्या बोलते हैं, अगर कोई आपके ऊपर कोई भी आपकी तरफ कोई भी चीज़ आ रही है तो आपको कितना जोर से हिट करेगी, ठीक है। जैसे कि लेट it be कि आपके सामने कार आ रहा है, ठीक है, एक कार छोड़िए, कार को छोड़िए, आपके सामने कोई पत्थर फेंक रहा है, ठीक है, और वो पत्थर सेम मतलब पत्थर आ रहा है एक स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ स्पीड से, और मतलब एक छोटा सा पत्थर ले लीजिए, ठीक है, और फिर उसके बाद एक बड़ा सा बैग आ रहा है आपके तरफ, और वो भी उस पत्थर की स्पीड से आ रहा है, तो आप मतलब आप आपको आपको दो चॉइसेस दिए, या तो आप पत्थर से मार खाइए या तो आप गिरते हुए बैग से मार खाइए, वो भी दोनों का वेलोसिटी सेम है, ठीक है, दोनों सेम ही वेलोसिटी से जा रहे हैं, ऐसा नहीं कि बैग थोड़ा धीरे जा रहा है, ठीक है, वो, वो स्टोन भी सेम वेलोसिटी, बैग भी सेम वेलोसिटी, तो आपको कितने किससे ज़्यादा जोर से लगेगा? ऑफ कोर्स बैग से लगेगा क्योंकि उसका मास ज़्यादा है, तो वही क्योंकि उसका मोमेंटम ज़्यादा है, ये नहीं कि मास ज़्यादा है, क्योंकि उसका वेलोसिटी भी डिपेंड करता है, ठीक है, ना ही सिर्फ मास वेलोसिटी भी, क्योंकि मैंने यहाँ पे स्पेसिफाई किया कि दोनों का वेलोसिटी सेम है कि ताकि ये बताने के लिए कि मास भी डिपेंड करता है मोमेंटम पे।
अगर इसका मतलब क्या बोलते हैं स्टोन का वेलोसिटी ज़्यादा रहा और क्या बोलते हैं बैग का वेलोसिटी इक्वली कम रहा तो दोनों का वेलोसिटी ऑलमोस्ट सेम मतलब क्या बोलते हैं, दोनों का मोमेंटम एक तरीके से सेम होगा और आपको सेम मोमेंट मतलब क्या ज़ोर से लगेगी, ठीक है। और मोमेंटम को कभी Force से कनेक्ट मत करना, क्योंकि मोमेंटम और Force एक तरीके से डिपेंडेंट है, पर उतना डिपेंडेंट नहीं। मतलब बेसिकली दोनों अलग अलग चीज़ें, जैसे uh, क्या बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट और वेलोसिटी है, वैसे ही मोमेंटम और Force एक तरीके से, ये आप इतना समझ लीजिए। और ऐसा क्यों, ये भी आपको पता चलेगा क्योंकि Force का भी अभी हम अपडेटेड डेफिनेशन बनाने वाले हैं, ठीक है। तो it is a vector quantity K G metre per second. तो इसका एसआई यूनिट, जैसे कि वेट का एसआई यूनिट होता है के जी, और क्या बोलते हैं मास का मास का मास का एसआई यूनिट होता है के जी, और फिर उसके बाद अमाउंट ऑफ वाटर का होता है लीटर, अमाउंट ऑफ वाटर का, और फिर उसके बाद आ, क्या बोलते हैं मीटर होता है डिस्टेंस का, ठीक है, एसआई यूनिट, और फिर टाइम का एसआई यूनिट होता है सेकेंड। तो वैसे ही लीनियर मोमेंटम का ऐसा यूनिट होता है केजी मीटर पर सेकेंड, और ऐसा क्यों ये भी आपको पता चलेगा, ठीक है। तो बेसिकली मास का आप क्या बोलते हैं मोमेंटम का फॉर्मूला क्या है, मास इंटू वेलोसिटी। तो मास का ऐसा यूनिट क्या है केजी, वेलोसिटी का ऐसा यूनिट क्या है के, क्या बोलते हैं मीटर पर सेकेंड, ठीक है। कि वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या है डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम, तो डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम से क्या निकलता है, डिस्प्लेसमेंट का डिस्टेंस का ऐसा यूनिट क्या है मीटर, और फिर उसके बाद सेकेंड, तो केजी मीटर पर सेकेंड, ठीक है। और इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं क्योंकि आपको पढ़ाया गया होगा कि मीट अगर किसी का माइनस वन है पावर माइन, जैसे कि एम, एम का पावर माइनस टू है, उसका मतलब क्या होगा वन बाय एम का पावर एम का पावर टू, उसको रिप्रेजेंट करते हैं ऐसे, ठीक है। इसको हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं शॉर्ट में, ठीक है, के जी मीटर पर माइनस वन, ठीक है। और फिर इसके सी जी एस यूनिट क्या है, G, G centimetre per second, C G S का मतलब है सेंटीमीटर ग्राम सेकेंड, तो उसके हिसाब से ग्राम, ग्राम और सेंटीमीटर और सेकेंड एक तरीके से उसका सी जी एस यूनिट है। अभी ऐसा ही ऐसा ही एक क्वेश्चन हम सॉल्व करने वाले हैं, और इसके लिए हमें linear equation in one variable जो आपने एट्थ में पढ़ा होगा वो बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ने वाली है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में। तो वो अगर वो आपको अच्छे से आता होगा तो आप ये क्वेश्चन बहुत ही ईजी है आपके लिए, ठीक है। तो बेसिकली इसमें लिखा है कि एक बस और एक कार दोनों सेम मोमेंटम में, ठीक है। तो इसको आप डायरेक्टली भी आंसर कर सकते हैं, ठीक है। मतलब जैसे कि एक बस और एक कार सेम मोमेंटम में, ठीक है, दोनों का मास 250 केजी और मतलब कार का मास 250 है और बस का 1000 केजी है, ठीक है। तो उनमें से कौन सा ज़्यादा वेलोसिटी में होगा, ठीक है।
तो आप डायरेक्टली बोल देंगे कि 250 फिफ्टी के जी उसके लिए ज़्यादा वेलोसिटी होगा क्योंकि मोमेंटम सेम है। तो हम मतलब P is equal to क्या बोलते हैं एम मास इंटू क्या बोलते हैं mass of car into velocity velocity तो सेम है।
पार्ट में, जो कि न्यूमेरिकल्स ठीक है? तो इसमें बेसिकली पूछे कि एक कार है और एक बस है, ठीक है? जो कि सेम मोमेंटम में है, जो जिन मतलब इसका मतलब कि P of bus and P is equal to P of car ठीक है? और इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं P of bus is equal to P of car by P ठीक है? तो एक पी मतलब एक पी कांस्टेंट रख दिए क्योंकि इन दोनों का तो सेम ही है तो फिर एक एक मतलब एक्चुअल में तो इन दोनों का नंबर सेम रहेगा ना। मतलब मोमेंटम का वैल्यू सेम रहेगा इन दोनों का। तो the mass of car is two fifty K G और बस का कार है मतलब बस का मास है वन थाउज़ेंड के जी ठीक है? तो इनमें से किसका, कौन सा मतलब कि ज़्यादा वेलोसिटी में जा रहा है, ठीक है? तो मास दे दिया और फिर दोनों का मोमेंटम सेम है तो बचा कुचा वेलोसिटी है तो हम उसका वेलोसिटी निकाल सकते हैं कि वो कितना टाइम्स ज़्यादा हो सकता है, ठीक है? तो P is equal to M V होता है, ठीक है? तो इसका मोमेंटम कितना होगा? Mass of the car into velocity of the मतलब क्या कार ठीक है? तो mass of the car 250 है और इंटू वेलोसिटी ऑफ़ कार हमें पता नहीं, इसलिए हमने वेरिएबल ले वी सी ठीक है? और इस इस केस में क्या मोमेंटम तो सेम है तो हम इसका भी पी ले सकते हैं, इसका भी पी ले सकते हैं, ठीक है? तो वन थाउज़ेंड मतलब मास ऑफ़ द बस है वन थाउज़ेंड और वेलोसिटी है वी बी जो कि हमें पता नहीं है, ठीक है? तो हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं कि two fifty V C is equal to one thousand V B ठीक है, ऐसा लिख सकते हैं ना, क्योंकि भाई दोनों तो दोनों का वैल्यू तो सेम ही है पी पी है। तो हम ऐसा भी लिख सकते हैं कि ये दोनों एक दूसरे के इक्वल होंगे, ठीक है। तो इस केस में क्या हो जाएगा, ये ये कैंसिल हो जाएगा और फिर उसके बाद इस साइड इस साइड लेके आ जाता हूँ, ठीक है, ये ट्वेंटी फाइव बाय हंड्रेड ठीक है। और फिर उसके बाद ये वी सी को इस साइड लेके आ जाता हूँ तो ये हो जाएगा V B by V C ठीक है। तो V B by V C is equal to ये वन ट्वेंटी फाइव वन और ये फोर से कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो तो क्या आ गया ratio one is to four ठीक है। तो one is to four is equal to V B by V B is to V C ठीक है। तो इससे हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं कि वेलोसिटी ऑफ़ बस जितना है उसका four times velocity of car है। तो किसका ज़्यादा हुआ वेलोसिटी कार का। और देख के भी हम बता सकते हैं कि अगर आपको मतलब लॉन्ग क्वेश्चन है तो आपको ऐसे लिखना है, नहीं तो अगर एमसीक्यू क्वेश्चन है तो आप देख के भी बता सकते हैं कि कितना वेलोसिटी है, ठीक है। तो अभी आए हम न्यूटन करने वाले हैं सेकंड लॉ ऑफ़ मोशन के बारे में, जो कि कहता है कि it states that the rate of change of momentum, मतलब मोमेंटम का जो चेंज, जब मोमेंटम में चेंज आता है, जैसे कि पहले मोमेंटम हुआ फोर मीटर पर के K G metre per second, momentum का ऐसा यूनिट ही होता है के जी मीटर पर सेकेंड, ठीक है। और, और उससे चेंज होके सिक्स के जी मीटर पर सेकेंड, और वो मोमेंटम का चेंज कितने रेट से हो रहा है, मतलब जैसे कि हमें तो पता चल गया कि मोमेंटम चेंज हो रहा है टू के जी मीटर पर सेकेंड से, ठीक है,
टू के जी मीटर पर सेकेंड से मोमेंटम बढ़ा है, पर कितने टाइम पे बढ़ा है, वो भी हमें पता करना है। ले लीजिए कि वो टाइम था टू सेकेंड तो टू टू कैंसिल हो जाएगा, ठीक है? और उसका rate of change of momentum कितना हो जाएगा? Two two K G metre per second square जो कि हम force बोलते हैं, ठीक है? Two K G metre per second square मतलब one K G metre per second square जिसको कि हम force बोलते हैं, और force का ऐसा unit K G metre per second square को हम न्यूटन के न्यूटन लिखते हैं, ठीक है? तो ठीक है, अभी हम सेकेंड लाइन में पहुँचते हैं, क्योंकि मैंने अभी डिस्क्राइब कर दिया कि क्या हम पढ़ने वाले इसमें। तो देख, इस स्लाइड में हम क्या जानने वाले हैं तो अगर आपको समझ में आए तो अभी आपको ब्रॉड आइडिया तो मिल गया होगा एटलीस्ट कि क्या हम इस, इन दोनों इसमें पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो so we can basically say that the rate of change of momentum as delta P by T. Delta delta P का मतलब क्या है, ये ट्रायंगल का मतलब क्या है एक्चुअल में, ट्रायंगल का मतलब है डेल्टा, ठीक है। ट्रायंगल का मतलब डेल्टा है और ये डेल्टा का मतलब क्या है कि चेंज, डेल्टा मतलब चेंज होता है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि चेंज। तो ये चेंज किसमें आ रहा है, मोमेंटम में आ रहा है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मोमेंटम में चेंज आ रहा है, तो मोमेंटम में कैसे चेंज आ रहा है, पहले कितना कुछ एक मोमेंटम होगा, फिर बाद में कितना कुछ एक मोमेंटम होगा। जैसे कि मैंने पहले ही बताया था कि पहले फोर के जी मीटर पर सेकेंड में मोमेंटम चल रहा था, वो बढ़ के सिक्स के जी मीटर पर सेकेंड में पहुंचा, ठीक है। और फिर उसका रेट, रेट का मतलब क्या है, कितने टाइम पे चेंज कर रहा है। जैसे कि हम पहले बोले थे कि rate of change of displacement कितना होता है, क्या होता है, वेलोसिटी होता है। जैसे कि पहले उसने टू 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 मीटर का डिस्प्लेसमेंट किया उस ऑब्जेक्ट ने, फिर फोर मीटर का डिस्प्लेसमेंट किया, फिर सिक्स मीटर का डिस्प्लेसमेंट किया, तो कितने रेट में कर रहा है ये, और वो भी ये डिस्प्लेसमेंट का चेंज एक सेकेंड में हो रहा है, ठीक है। ये डिस्प्लेसमेंट का चेंज एक सेकेंड बाद इतने में पहुंचा, एक सेकेंड बाद इतने में पहुंचा, तो कितना कितना वेलोसिटी से जा रहा है, टू मीटर पर सेकेंड, ठीक है, टू मीटर पर सेकेंड के वेलोसिटी से ऑब्जेक्ट जा रहा है। तो अभी इसमें मोमेंटम का क्या चक्कर है, देखिए, एंड क्या बोलते हैं, and called the rate of change of momentum as force. तो rate of change of momentum को हम force बोलते हैं। और ये जो मैंने आ, क्या बोलते हैं, हर एक लॉस के जो डिस्क्रिप्शंस दे रहा हूँ, जो कि मैं हर एक स्लाइड में दे रहा हूँ, वो याद करके जाने, क्योंकि पूछ लेते हैं एग्जाम में कि describe Newton second law of motion, तो सबसे पहले ये वाला पॉइंट लिखना है, ये तीनों पॉइंट ही लिखने हैं आपको एक तरीके से, ठीक है। अगर ये मतलब मार्क्स पे डिपेंड करता है, अगर टू मार्क्स का है तो टू पॉइंट्स लिखने, थ्री मार्क्स का है तो सारे पॉइंट्स लिखने, और थ्री से ज़्यादा है तो इससे भी और थोड़ा बढ़ा चढ़ा के एग्जाम्पल एग्जाम्पल दे के लिख लेने का, ठीक है। और ऐसा आपको हर एक लॉ के केस में करना है, ठीक है। तो अभी आए हम थर्ड थर्ड पॉइंट में, जिसमें कि हम मतलब क्या बोलते हैं उसको थोड़ा क्या बोलते हैं, F is equal to M A होता है इसका क्या बोलते हैं सेकेंड लॉ ऑफ मोशन का क्या force का एक्चुअल में इक्वेशन, ठीक है। तो F is equal to mass into acceleration. तो ये मास इंटू एक्सेलरेशन आया कैसे, क्योंकि भाई इनिशियली तो हमने देखा कि हम लोग force को ऐसे डिफाइन करते हैं कि कितने मोमेंटम में चेंज आ रहा है, और मोमेंटम का मतलब क्या है, मास इंटू वेलोसिटी। तो देखिए पहले F is equal to delta P by T, और फिर उसके बाद P two by minus P one. जैसे पहले क्या था मोमेंटम फोर, फिर उससे बढ़ के सिक्स हुआ, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सिक्स माइनस फोर करेंगे, जिससे कि हमें मोमेंटम कितना बढ़ा हमको पता चलेगा, क्योंकि हम मतलब इस केस में कितना बढ़ा देखते हैं, ठीक है। और अगर आप पूछे कि भाई अगर क्या बोलते हैं सिक्स मीटर पर सेकेंड का सिक्स के जी मीटर पर सेकेंड का मोमेंटम से चल रहा है और वो चेंज होके फोर के जी मीटर पर सेकेंड में आ गया, तो फिर उस, उसका हम कैसे डिफाइन करेंगे, पीछे माइनस लगा दो, क्योंकि वो कितना बढ़ा है, माइनस टू में बढ़ा है, मतलब माइनस में बढ़ा है एक तरीके से, क्योंकि फोर माइनस सिक्स तो माइनस टू ही होता है ना, ठीक है। और वैसे भी Force एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो Force वेक्टर क्वांटिटी है मतलब वो नेगेटिव भी हो सकता है पॉजिटिव भी हो सकता है, ठीक है। तो और ये है एम वी माई, ठीक है। तो हम लोग क्या कह सकते हैं कि फाइनल वेलोसिटी, फाइनल मोमेंटम का मतलब क्या है, मास तो सेम रहेगा, वेलोसिटी फाइनल रहेगी, ठीक है। तो इस केस में क्या है, फाइनल वेलोसिटी माइनस ये मतलब मतलब क्या mass into final velocity minus mass into initial velocity, जो कि फाइनल वेलोसिटी माइनस फाइनल मतलब इनिशियल मोमेंटम। फिर उसके बाद उसका रेट क्या है, टाइम कितने टाइम पे चेंज हो रहा है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था। फिर उसके बाद इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं कि मास को हम कॉमन ले लेंगे, इसमें मास तो सेम ही रहेगा, मास चाहे मास का ऑब्जेक्ट का मास थोड़ी कभी चेंज होगा, मास तो कांस्टेंट रहता है, तो हम मास को कॉमन ले लेंगे, v minus u, v minus u तो अलग ही रहेंगे, ठीक है। और फिर नीचे टी है, ठीक है। तो ये v minus u by t क्या है, एक्सेलरेशन, पढ़ लिया है अच्छे से फर्स्ट chapter physics का। <laughs> ये तो शुरुआत है, इसके आगे बहुत कुछ होने वाला है, ठीक है। तो अभी है F is equal to M A, ठीक है। तो इसी पे ही बेस्ड हम कुछ क्वेश्चंस करने वाले हैं, जिससे कि आपका ये वाला कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट और भी क्लियर हो जाएगा। कांस्टेंट बोल रहा हूँ कॉन्सेप्ट को। <laughs> तो अभी हमने एक फार्मूला डिफाइन किया है, तो उसके ऊपर अभी हम एक न्यूमेरिकल करने वाले हैं, जिसमें कि बताया हमें कि एक क्रिकेट बॉल है जिसका मास जीरो पॉइंट मतलब फिफ्टी ग्राम्स है, ठीक है। और फिफ्टी ग्राम्स का मतलब कितना केजी होता है, zero point zero five K G, ठीक है। Zero point zero five K G हम कह सकते हैं, क्योंकि fifty gram by thousand zero point zero five होता है, ठीक है। तो बेसिकली एक बॉल है इसमें और आ, क्या बोलते हैं, वो हिट करता है बॉल को, ठीक है। और वो हिट करता है एक वेलोसिटी से, ठीक है। और फिर उसके बाद हमें ये ये भी पता चल जाता है कि जो वापस जिस वेलोसिटी से है और वो मतलब क्या बोलते हैं, आने जाने का वेलोसिटी सेम है। मतलब आपने एक बॉल लिया और उसको बॉल पे हिट किया, जिस वेलोसिटी से वो हिट किया उतनी वेलोसिटी से वो बाउंस बैक हो रहा है, ठीक है। तो हम ऐसा लिख सकते हैं v is equal to u, ठीक है, और इज इक्वल टू एक्स भी हम लिख सकते हैं इसे, ठीक है। मतलब क्योंकि दो, दोनों तो इक्वल है, दोनों का वैल्यू इक्वल है, तो हम इसको एक इक्वल कांस्टेंट दे सकते हैं, एक्स कांस्टेंट, ठीक है। तो जैसे कि इसका वैल्यू टू है, इसका वैल्यू टू है, तो फिर उसको हम एक ही वैल्यू से डिफाइन कर देंगे जो कि है एक्स, ठीक है। पर अभी हमें वैल्यू पता नहीं है, वो वैल्यू हमें पता चलने वाला है, नहीं तो आप बोलेंगे कि अभी से ही वैल्यू निकाल दिया आपने बिना सॉल्व किए। तो टाइम है, टाइम टेकन है इसका ज़ीरो पॉइंट फाइव सेकेंड, ठीक है। ज़ीरो पॉइंट फाइव को हम वन बाई टू भी लिख सकते हैं, ठीक है।
तो इस केस में हमें एक्सेलरेशन नहीं दिया, पर इनी फाइनल इनिशियल वेलोसिटी दी है, टाइम दी है, मास दी है। तो हम कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे, F is equal to M V minus U by T, ठीक है, ये वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे, ठीक है। और एक बात, वेलोसिटी डिपेंड्स ऑन डायरेक्शन, ठीक है। तो मतलब जिस मतलब ये वाला डायरेक्शन अगर हम पॉजिटिव मानते हैं तो आपको ये जो उल्टा डायरेक्शन है इसको नेगेटिव मानना पड़ेगा, क्योंकि भाई आपने पहले भी देखा था कि डायरेक्शन कितना मैटर करता है, ठीक है। तो इसलिए हमें मतलब डायरेक्शन के अनुसार ही जाना पड़ेगा, और अगर एक डायरेक्शन को आपने पॉजिटिव लिया तो दूसरे डायरेक्शन को आपको नेगेटिव लेना ही पड़ेगा क्वेश्चन में। और ये मैंने क्यों बताया, क्योंकि यही इसमें अप्लाई होने वाले वाले क्वेश्चन में यही वाला कॉन्सेप्ट। तो हमें कुछ ऐसा सिचुएशन मिल जाएगा क्योंकि Force गिवन है फोर्टी न्यूटन और फिर उसके बाद मास है fifty by fifty by thousand K G और फिर उसके बाद वेलोसिटी एक्स और एक माइनस एक्स, क्योंकि डायरेक्शन ऑपोजिट है, हमें डायरेक्शन को भी लेना पड़ेगा इसमें, ठीक है। और फिर उसके बाद टाइम टेकन है हाफ ऑफ अ सेकेंड, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, इस टाइम को इधर ले लेंगे और फिर ये जो नीचे में जो डिवीजन था वो मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, ठीक है। या तो हम क्या कर सकते हैं कि टू को ऊपर में ले जा ले जा सकते हैं, मतलब ये इक्वल टू साइन के इस पार लाने के बजाय इस तरफ भी ला सकते हैं, ठीक है। तो टू को फिफ्टी से मल्टीप्लाई कर देंगे और ये वन तो थाउजेंड के साथ,
तो टू फिफ्टी से मल्टीप्लाई होकर हंड्रेड हो गया और फिर उसके बाद इस केस पे वन तो थाउजेंड के साथ मल्टीप्लाई होगा तो कुछ होगा ही नहीं उसका थाउजेंड को, तो फिफ्टी, तो ये फिफ्टी हंड्रेड हो गया, टू से मल्टीप्लाई हो गया और ये हंड्रेड हंड्रेड कैंसिल हो गया और फिर बचा वन बाई टेन। तो वन बाई टेन को हम इस पार लेके आ जाएंगे तो वन बाई टेन तो ये फोर हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। तो हम ऐसे लिख सकते हैं, अभी इक्वेशन कुछ ऐसा बन गया है, four hundred is equal to x minus minus x, ठीक है। ये सारे वैल्यूज़ को तो हम इस तरफ इनपुट कर चुके हैं, ठीक है। तो अभी x, x minus into minus क्या होता है, प्लस, तो टू, तो ये एक्स प्लस एक्स हो जाएगा टू, टू एक्स और ये फोर हंड्रेड हो जाएगा। तो वेलोसिटी कितना हुआ, टू हंड्रेड मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो यही है हार्डेस्ट न्यूमेरिकल जो आ सकते हैं। और एक भी एक हार्ड न्यूमेरिकल हम करने वाले हैं जो कि है a gun made for salmon boy. तो सैलमन बॉय नाम का एक आदमी है जिसके लिए एक गन बनाया जा रहा है जो कि टॉलरेट कर सकता है मैक्सिमम 168 न्यूटन्स और फिर बुलेट का मास कितना है, 40 ग्राम। तो इस 40 ग्राम का मतलब क्या है, zero point zero four K G, ठीक है। जैसा हमने पहले किया था वही कर रहे हैं। और फिर उसके बाद moving with the velocity, velocity कितना है, 600 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में पूछा है कि इस गन से वो कितने नंबर ऑफ पीपल का झिंगा लाला कर सकते हैं एक सेकेंड में, ठीक है। या तो वो हाँ वो लोग कैसा गन बनाएंगे जिससे कि मैक्सिमम कितना बुलेट्स निकले एक सेकेंड में, क्योंकि भाई न्यूटन है, ठीक है, वो इतने न्यूटन का Force संभाल सकता है, मतलब उसके बाद तो उसका हाथ टूटने वाला है, इसलिए वो उतने अमाउंट का न्यूटन जनरेट करने, Force जनरेट करने का गन बनाएंगे, ठीक है।
और तो और देखिए यहाँ पे मैंने क्या बोलते हैं force लिख दिया जो कि गिवन था मतलब कितना force चाहिए हमें, और यहाँ पे एक साइड पे दूसरा अमाउंट ऑफ force है। और let the number of bullets be N मतलब यहाँ पे एन नंबर ऑफ बुलेट्स है, ठीक है, नंबर ऑफ बुलेट्स एन है, और फिर यहाँ पे हम लोग क्या कर देंगे, यहाँ पे मास इंटू वेलोसिटी, ठीक है। तो चेंज इन वेलोसिटी कितना है, 600 मीटर पर सेकेंड, और एक सेकेंड में कितने सारे बुलेट्स चाहिए मैं, तो मतलब डिनोमिनेटर में टाइम टी टी वन रहेगा, ठीक है। और इसको कैंसिल करने के बाद हमें मिलेगा 168 is equal to N into twenty four, ठीक है। तो मतलब ट्वेंटी फोर न्यूटन्स का एक एक सेकेंड में वो गन ट्वेंटी फोर न्यूटन्स का force जनरेट करेगा। तो हमें कितने कितने बुलेट्स एक सेकेंड में उसे मतलब क्या बोलते हैं निकलने वाले उससे, वो भी मैक्सिमम, ठीक है। और इसका आंसर रहेगा सेवन, ठीक है। तो एक तरीके से वो सेवन नंबर ऑफ पीपल का झिंगा लाला कर सकता है एक सेकेंड में, ठीक है, वो भी मैक्सिमम, ये बात याद रखना। और कई बार मैं कंफ्यूज हो चुका हूँ ये क्वेश्चन देख के कि भाई इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो है तो भाई कितना टाइम लग रहा है कि ये ज़ीरो से सिक्स हंड्रेड मीटर पर सेकेंड में पहुँचे, पर इसमें दिया गया क्वेश्चन में कि वन सेकेंड है, तो फिर आप आप डिनोमिनेटर में वन सेकेंड ही लेना पड़ेगा, क्योंकि इसमें वन सेकेंड में ही कितने बुलेट्स है यही तो क्वेश्चन गिवन है, और क्या है। अब आते हैं हम थर्ड लॉ ऑफ मोशन, जो कि आपका सबसे फेवरेट लॉ भी है, क्योंकि every action leads to an equal and opposite reaction, जो कि आपके मतलब रियल लाइफ में भी एप्लीकेबल है कि अगर आप किसी को मारे तो वो आपको मारेगा, ठीक है, जब तक कि जिसको आपने मारा वो वीक ना हो, ठीक है, एक कंडीशन, ठीक है। पर इसमें नो कंडीशन, इसमें ये पूरा वैलिड है हर एक नेचुरल ऑब्जेक्ट्स के ऊपर, ठीक है। तो like we we walk by pulling force on the ground and के ground puts an equal and opposite force on us, that's how we walk. तो हम चलते कैसे एक तरीके से चलते हैं, जब हम मतलब क्या करते हैं कि ग्राउंड पे force लगाते हैं और ग्राउंड हम पे इक्वल एंड अपोजिट force लगाता है, तब जाके हम मतलब चल पाते हैं। और अगर ग्राउंड पे बिना force लगाए हम चलेंगे ही कैसे एक तरीके से। और फिर जब एक गन से बुलेट फायर होती है, ठीक है, तो गन से जब एक बुलेट फायर होती है तो वो मतलब बुलेट तो बहुत वेलोसिटी से जाता है, मास इंटू वेलोसिटी, मतलब उसके ऊपर भी force पड़ा है, पर वही force गन के भी ऊपर पड़ता है और गन भी पीछे तरफ आता है जब मतलब क्या बोलते हैं बुलेट गन से फायर की जाती है। तो आपने देख आपने देखा भी होगा अगर कोई रियल लाइफ गन होगी तो मतलब क्या होता है कि जब आप गन से गोली मारते हैं तो गन इतना ज़ोर से force लगाता है कि कभी कभार हाथ ही टूट जाता है। और इसको हम बोलते हैं रिकॉइल ऑफ गन। तो हम गन से किसी और को इंजर करने जाते हैं और कई बार खुद खुद ही इंजर्ड हो जाते हैं, ठीक है। और एक भी है इसका एप्लीकेशन कि जो रॉकेट है वो ग्राउंड पे force लगाता है, ठीक है, मतलब ग्राउंड पे नहीं, मतलब क्या बोलते हैं नीचे तरफ force लगाते हैं, जिसके कारण कि वो ऊपर जाता है रॉकेट बेसिकली। इसी प्रिंसिपल पे आपके गाड़ियाँ भी काम करते हैं। गाड़ियाँ क्या करते हैं, इंजन क्या करते हैं कि पीछे से एग्जॉस्ट निकलता है और फिर एग्जॉस्ट से जो एनर्जी क्या अपोजिट डायरेक्शन में जाती है उसके कारण आपका गाड़ी चलता है, ठीक है। पर बैटरी का मामला अलग है, ठीक है, तो वो अभी नहीं बताऊंगा, मतलब बैटरी वाली वाली गाड़ियों की बात कर रहा हूँ। तो इस इस थर्ड लॉ ऑफ मोशन के भी मेरे पास एक डाउट है, दो ठोक डाउट है, ठीक है।
कि भाई जब मैं जंप करता हूँ अर्थ से, ठीक है, मतलब जैसे कि ये अर्थ है और मैं इस मतलब क्या बोलते हैं इस इससे मतलब ऊपर ऊपर की तरफ जंप करता हूँ, ठीक है, तो क्या होता है कि ओ, क्या इफ़ येस वो मतलब जब क्या बोलते हैं अर्थ अर्थ एक फोर्स लगाता है मेरे ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स जो कि मतलब मेरे को नीचे तरफ लाता है, ठीक है, मतलब नीचे तरफ पुल करता है, ठीक है, तो then equal and opposite force, तो फिर क्यों भाई मतलब अर्थ के ऊपर फिर फिर इक्वल एंड अपोजिट फोर्स लगनी चाहिए, क्योंकि भाई मैं ऊपर जा रहा हूँ और मेरे ऊपर मास इंटू एक्सेलरेशन जो कि फोर्स है वो लग रहा है और मैं मतलब क्या बोलते हैं मेरा वेलोसिटी चेंज हो रहा है और फिर मतलब उसके कारण फोर्स लग रहा है, तो और मैं अर्थ की तरफ वापस से अट्रैक्ट भी हो रहा हूँ, पर अर्थ मेरी तरफ क्यों उतने ही वेलोसिटी से अट्रैक्ट नहीं होता है, मतलब एक्सेलरेशन से। तो फोर्स और एक्सेलरेशन ये दोनों एक डिफरेंट क्वांटिटी से एक तरीके से, ठीक है। ऑल्दो मतलब एक्सेलरेशन फोर्स पे डिपेंड करता है, पर और एक भी चीज़ है जो फोर्स पे डिपेंड करता है जो कि है मास, ठीक है। तो दोनों का मा दोनों ऑब्जेक्ट के ऊपर सेम फोर्स लगेगा, ठीक है, पर क्या होगा कि दोनों का मास अलग होने के कारण जो अर्थ का मास है वो हमसे बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है। तो हमारा अर्थ मतलब हमसे रिस्पेक्टिव में अर्थ का मास बहुत ज़्यादा है, तो उसके ऊपर तो सेम फोर्स लगेगा, पर वो उतना एक्सेलरेट नहीं कर पाएगा क्योंकि भाई मास हमारा इतना ज़्यादा है, मतलब हमारा इतना कम है, मतलब जैसे कि हमारा टेन किलोग्राम्स ऑफ मास है तो अर्थ का mass six into ten to the power four है, ठीक है, ten to the power twenty four है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि एक्सेलरेशन का डिफरेंस कुछ ज़्यादा ही हो जाएगा इस केस में। और मतलब ऐसा भी कहा जाता है कि जब क्या होगा कि अगर सारे लोग एक साथ जंप करने लगे, वो भी एक ही मतलब सिटी में, तो फिर क्या अर्थ मतलब इनफ अट्रैक्ट कर पाएगा, मतलब क्या बोलते हैं, मतलब हम अर्थ को इनफ अट्रैक्ट कर पाएंगे, तो वो भी उतना अट्रैक्ट नहीं कर पाएंगे हम, क्योंकि वो भी एक वन हाइड्रोजन एटम के बराबर होगा, मतलब जितना अर्थ अट्रैक्ट हो पाएगा। तो ये बहुत ज़्यादा ही कम डिस्टेंस है एक तरीके से। और एक क्वेश्चन जो कि मेरे को बहुत ज़्यादा सताया था इस चैप्टर में, जो कि कि अगर मैं एक ऑब्जेक्ट को पुश करता हूँ, ठीक है, तो और वो ऑब्जेक्ट मतलब क्या बोलते हैं, मैं इस ऑब्जेक्ट को पुश किया और वो ऑब्जेक्ट भी मेरे ऊपर equal and opposite force apply किया, ठीक है, तो आ, क्या मतलब फिर वो ऑब्जेक्ट मूव क्यों करता है एट लास्ट कि मतलब मैंने उसको इतना फोर्स दिया और वो यहाँ से भी फाइव न्यूटन का फोर्स, तो ये बैलेंस हो जाना चाहिए, ज़ीरो न्यूटन हो जाना चाहिए, मतलब मैं ऐसा सोचा करता था, पर इसका एक्चुअल आंसर है सिस्टम, ठीक है। तो वो वाला सिस्टम नहीं, सिस्टम वाला सिस्टम, ठीक है। तो ठीक है, तो एक तरीके से ये अलग सिस्टम है, मतलब ये सिस्टम ए ले लो और ये सिस्टम बी ले लो, ठीक है। तो क्या होता है कि जब मतलब ए सिस्टम बी सिस्टम के ऊपर फोर्स मतलब फाइव न्यूटन का एक्ट करवाता है, तो उस बी सिस्टम के ऊपर मतलब इस डायरेक्शन में फाइव न्यूटन का फोर्स एक्ट किया, तो इसका मतलब कि मतलब क्या अपोजिट डायरेक्शन से क्या बोलते हैं बी सिस्टम ए सिस्टम के ऊपर एक्ट करेगा, ना कि मतलब बी सिस्टम के ऊपर फाइव न्यूटन का फोर्स एक्ट करेगा। तो मतलब ये वाला एजम्पशन हमारा गलत है, क्योंकि भाई जो फोर्स एक्ट करते हैं थर्ड लॉ ऑफ मोशन में, वो एक्ट होता है डिफरेंट बॉडीज़ के बीच में, डिफरेंट सिस्टम्स के बीच में, ठीक है।
तो जैसे बॉडी ए बॉडी बी के ऊपर force लगाएगा तो बॉडी बी वापस से ए के ऊपर force लगाएगा, ना कि बी के ही ऊपर फाइव न्यूटन का force पड़ेगा। इसलिए क्या होता है कि मतलब इससे वो एप्लीकेबल हो जाता है for third law of motion बिना ब्रेक हो, हुए। और अगर ये एक ही बॉडी हो, जैसे रॉकेट हो तो फिर क्या होगा कि वो ऊपर ही उड़ेगा, क्योंकि भाई एक ही बॉडी है, एक ही बॉडी नीचे force लगा रहा है और एक ही बॉडी ऊपर force लगा, उसके ऊपर ऊपर इक्वल एंड अपोजिट force पड़ेगा। जैसे कि हम भी है, हम भी अगर दीवार के ऊपर force लगाए तो दीवार भी हमारे ऊपर ही force लगेगा और हम पीछे तरफ मुड़ेंगे, ठीक है, ना कि वही दीवार के ही ऊपर फाइव न्यूटन का force पड़ेगा जिस जो कि हमने डाला है। वो force मतलब एक बॉडी डिफरेंट बॉडी और और एक बॉडी और एक बॉडी में ये करता है, ट्रांसफ़र करता है। और अभी हम एक ऐसे टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं जो कि एक्चुअल में रिमूव्ड हो गया है सिलेबस से, जो कि कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, ठीक है। तो इसमें हमें गिवन है कि मतलब हमें थर्ड लॉ ऑफ मोशन से मिला कि force जो इस ऑब्जेक्ट पे एक्ट करता है वो इक्वल एंड अपोजिट है, ठीक है। मतलब एफ वन टू मतलब एफ मतलब जो force जो ऑब्जेक्ट वन ने टू पे लगाई वो इक्वल है टू टू जो force टू वन पे लगाता है, ना कि टू पे ही वही force पड़ता है। वन ऐसा नहीं लिखना कि एग्जाम में कि F one two is equal to minus F one two, ऐसे लिखने से भाई पक्का कटेगा, ठीक है। तो ये क्या कहता है कि जो मतलब ये ये चीज़ कहता है कि जो इनिशियल मोमेंटम है एक ऑब्जेक्ट का, ठीक है, दो ऑब्जेक्ट्स का, ठीक है, जैसे कि दो ऑब्जेक्ट एक दूसरे के, एक दूसरे पे कोलाइड कर रहे हैं, ठीक है, कोलाइड कर रहे हैं, ठीक है, तो उन दोनों का जो इनिशियल मोमेंटम होगा बिफोर कोलिजन वो सेम होगा, आ, क्या बोलते हैं, सेम वो जो सम ऑफ मोमेंटम जो है इन दोनों मोमेंटम का सम, जैसे कि एक का फाइव है एक का टू है, ठीक है, तो five plus two is equal to seven, ठीक है। तो ये दोनों इनिशियल मोमेंटम्स का sum as same as seven, जो, जो मतलब क्या बोलते हैं आफ्टर कोलिजन जो मोमेंटम का सम है, इसको बोलते हैं हम conservation of momentum, ignoring friction and air friction, ठीक है। इस chapter में बेसिकली हम सबको इग्नोर ही करते हैं सारे जो नॉन कंजर्वेटिव force है। नॉन कंजर्वेटिव force का मतलब जो वो force जैसे कि फ्रिक्शन, मतलब जो रेजिस्ट करते हैं एक तरीके से, फ्रिक्शन, ड्रैग, जो एयर फ्रिक्शन, फ्लूइड फ्रिक्शन, ये सब। तो इसको हम डिराइव ऐसे किए, देखिए जैसे कि यहाँ पे दिया है given F one two is equal to minus of F two one, ठीक है। तो इसमें हमने क्या लिख दिया कि मतलब कुछ ऐसा फॉर्मूला बन जाता है, टी टी इसमें कैंसिल हो जाता है, ठीक है, और फिर उसके टी टी कैंसिल होने के बाद फिर एम टू we to ये सब मतलब क्या बोलते हैं, इसको वापस से रीऑर्गेनाइज करने के बाद हमें ये फॉर्मूला मिलता है, जिससे कि हम ये कर सकते हैं कि जो sum of the initial momentum था, मतलब क्या बोलते हैं, दो ऑब्जेक्ट के कोलिजन से पहले, वो इक्वल होगा फाइनल मोमेंटम, जो सम ऑफ फाइनल मोमेंटम, जो कि ठीक है, इसको हम बोलते हैं कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम।
और वैसे तो before collision and after collision दोनों का सिनेरियो तो सेम ही रहेगा, क्योंकि उस समय उतना तो फ्रिक्शन लगेगा नहीं, ठीक है। अगर हमें जस्ट बिफोर कोलिजन और जस्ट आफ्टर कोलिजन देखना है तो इससे हम प्रैक्टिकल लाइफ में भी ऐसे क्वेश्चंस के समय यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो जंगल बुक का शेर खान गया था टाइगर्स हंट करने, ठीक है। शेर खान खुद को हंट करने गया था जंगल में, ठीक है, वो भी खाने के लिए, ठीक है। टाइगर्स हंट करने के लिए शेर खान गया था क्योंकि वो अफ्रेड ऑफ हिमसेल्फ, क्योंकि वो खुद से ही डरता था, वो शेर खान खुद टाइगर से डरता था, इसलिए वो जंगल में हंट करने गया, वो भी क्या बोलते हैं to become food for tiger of tigers, ठीक है। तो वो <laughs> ताकि टाइगर्स उसे हंट ना कर दे, मतलब वो खुद हंट करने गया था और अगर टाइगर उसे हंट कर दे, इससे बचने के लिए वो क्या गया कि वो खुद को रिवर से, रिवर दूर से ही उनको गो, गोली मारने का क्या फैसला लिया। तो वो बोट था फिफ्टीन के जी का, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एक छोटू सा बोट बना देता हूँ, ये फिफ्टीन के जी का था। और फिर उसके यहाँ पे गिवन है कि हंटर का मास फोर्टी फाइव के जी था, फिर तो फिफ्टीन प्लस फोर्टी फाइव, ठीक है। तो क्या बोलते हैं वेलोसिटी तो हंटर का मास बोट से ज़्यादा हो गया, पर फिर भी बोट डूबी नहीं, ठीक है। तो उससे हमें कोई मतलब नहीं कि हंटर का मास कितना ज़्यादा है, हमको इतना पता है कि बोट फ्लोट कर रही है। तो इन दोनों का mass, sum of the masses निकालना है, सिक्सटी के जी आ जाएगा, ठीक है। और ये शेर खान क्या करते हैं कि गन लेके आते हैं जिसका बुलेट का मास जीरो पॉइंट वन के जी है, मतलब हंड्रेड ग्राम्स का मतलब वही होता है, और उसकी वेलोसिटी है वन सिक्सटी मीटर पर सेकेंड, ठीक है, वन सिक्सटी मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो हमको क्या कर रहे हैं, calculate recoil velocity of boat, ठीक है। तो रिकॉइल वेलोसिटी ऑफ बोट का मतलब कि जो इक्वल एंड अपोजिट Force, जैसा कि मैंने आपको पहले मतलब क्या बोलते हैं बताया था कि मतलब, अ, मतलब क्या बोलते हैं गन अगर क्या बोलते हैं गन अगर Force लगा, मतलब क्या बोलते हैं गन सॉरी बुलेट, मतलब क्या बोलते हैं गन बुलेट से निकली, सॉरी मैंने मतलब बुलेट गन से निकली और उसके ऊपर Force पड़ता है, इसलिए तो उसका वेलोसिटी चेंज होता है। तो मतलब जि-, जितना Force मतलब क्या बोलते हैं जितना मास इंटू एक्सेलरेशन गन में हुआ वो same mass into acceleration force लगेगा ये में। और फिर हमने सिमिलर वे में मतलब हमें क्या ब-, निकालना है, वेलोसिटी निकालनी है इसकी। तो हमने कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम में एक फॉर्मूला डिराइव किया था जो कि है, तो हमें फॉर्मूला कुछ ऐसा मिलेगा, ठीक है। पर हमें पता है कि इनिशियली तो दोनों का क्या बोलते हैं वेलोसिटी ज़ीरो होगा, इनिशियल वेलोसिटी, तो दोनों का इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो होगा, तो मतलब ये पूरा का पूरा एंटायर ये यही ज-, मतलब साइड ही ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। तो हमको, अ, क्या बोलते हैं हम ऐसा लिख सकते हैं इसको इक्वेशन को कि M one V one is equal to M two V two, ठीक है, मतलब minus M two V two, ठीक है, minus M two V two, ठीक है। तो हमको क्या पता है कि बुलेट का मास, ठीक है, तो ये अलग सिस्ट-, ये अलग सिस्टम है, ठीक है, ये गन का अलग सिस्टम है, तो, तो वो हाँ क्या बोलते हैं हम ले लेते हैं कि गन का mass M one V one है, मतलब velocity of gun and mass of gun, ठीक है। तो हम इस एम वन वी वन को लिख सकते हैं zero point one into velocity of gun कितना होगा वन सिक्सटी, ठीक है, वन सिक्सटी, ठीक है,
इज इक्वल टू हमें कॉम्बाइंड मास लेना था तो टोटल मास कितना आया था? सिक्सटी के जी ठीक है, सिक्सटी के जी इंटू उसका वेलोसिटी जो कि हमें निकालना है, ठीक है। तो उसका वेलोसिटी हमें निकालना है तो एक तरीके से तो इसका आंसर हो जाएगा is equal to sixteen by sixty, ठीक है, sixteen by sixty metre per second, ठीक है, तो जो कि हो जाएगा वेलोसिटी ऑफ बोट, ठीक है, वी बी, ठीक है। और वेलोसिटी नेगेटिव डायरेक्शन में होगी क्योंकि देखिए यहाँ पे मैंने माइनस डाला है, ठीक है, तो वो मैं लगाना भूल गया था, तो ऐसी गलती होती रहती है एग्जाम के भी समय, तो आप ध्यान से करना है क्वेश्चन, ठीक है। तो ये माइनस में हो जाएगा और फिर इसका आंसर भी माइनस, सॉरी सॉरी हाँ सही तो कर रहा हूँ, ये माइनस में हो जाएगा और फिर इसका आंसर माइनस में आएगा वेलोसिटी जो कि रिप्रेजेंट करते हैं कि अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है। तो मतलब बुलेट का अगर हम ये पॉजिटिव लें तो ये ऑफकोर्स अपोजिट डायरेक्शन में ही जाएगा, और क्या। वेलोसिटी के तो केस में सिंपल है, पर मास के केस में थोड़ा बहुत प्लस माइनस करना पड़ता है, तो इसलिए ये नेगेटिव साइन थोड़ा इंपॉर्टेंट बन जाता है मास के केस में। तो उसके केस में आ, मतलब आंसर डिफरेंट आ सकता है अगर आपने नेगेटिव पॉजिटिव में अगर इतना ध्यान नहीं दिया तो। और ये वाला क्वेश्चन का आंसर आप दीजिए नीचे कमेंट सेक्शन में। बस मैं बता देता हूँ कि इसमें क्या हो रहा है। देखिए एक हंड्रेड के जी क्या गन ऑफ मास हंड्रेड के जी, ठीक है, तो एक गन है जिसका मास हंड्रेड के जी है, ठीक है, इतना मास का गन कभी मिले ना, पर फिर भी हंड्रेड के जी है, और इसका इसका बुलेट का मास ज़ीरो पॉइंट टू के जी है, ठीक है, तो उस बुलेट का मास ज़ीरो पॉइंट टू के जी है, ठीक है। तो आप इससे पहचान ही सकते कि जो अगर रिकॉइल वेलोसिटी है तो वो बहुत ज़्यादा ही कम आएगा इस केस में, ठीक है। तो मैं आपको क्लू भी दे दिया कि आंसर कैसा आएगा, बहुत ज़्यादा ही कम आएगा क्योंकि इसका वेलोसिटी भी एट्टी मीटर पर सेकेंड है, ठीक है, एट्टी मीटर पर सेकेंड है तो बहुत ज़्यादा ही कम आएगा। तो आपको क्या यूज़ करना है, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम का फॉर्मूला, और आंसर नीचे देना है कमेंट बॉक्स में। So thank you for your attention और हमारे वीडियो इस वीडियो को पूरा देखने के लिए। तो अगर आपको अभी ऐसी फीलिंग आ रही है अंदर से कि भाई अभी जो कोई भी क्वेश्चन दे दो, उठा के दे दो laws of motion कि कहीं से भी क्वेश्चन पूछ लो हमके हमको आ जाएगा, तो हमारे इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। मतलब चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, ठीक है। और क्या ही मांगते हैं यार आपसे। और आप जो मैंने आपको क्वेश्चन दिए उसका भी आंसर लिखना कमेंट सेक्शन में। और अगर आपको लगा कि भाई इस वीडियो में ऐसा इंप्रूवमेंट चाहिए था, अगर कोई इंप्रूवमेंट की ज़रूरत हुई तो फिर वो भी आप कमेंट सेक्शन में सजेस्ट कर सकते हैं, ठीक है, ता, ताकि हम और भी अच्छा अच्छा कंटेंट आपके सामने प्रेजेंट कर सकें और और भी अच्छे से आप आपको हम ये हर एक चैप्टर एक्सप्लेन कर सकें science का। तो मिलते हैं हम आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।